हलो फ्रेंड्स वेलकम टू सीमास कोक बुक आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी राजस्तान की बहुत ही फेमस लैसुन की चटनी की रेसिपी बहुत जादा टेस्टी लगती है आप इसको स्टोर करके भी आठ से दस दिन तक कैसे रख सकते हो वो रेसिपी मैं आपके साथ शे म camping पर लाल मिर्ची ठोथी है कि आपके मेजर्मेंट कर सकते हो इसी में हरते औहरा डाल जान видео। तो हमारा oil बिल्कुल भी कच्चा नहीं है एकदम मैंने एक बार अच्छे से इसको गरम करके लिया है और अच्छे से इसको एक बार mix कर लेना है oil थोड़ा सा हम लोग को जादा लेना है क्योंकि हमको अगर जादा दिन तक store करके रखना है तो oil की quantity थोड़ी सी जादा लेनी है जिससे एकदम अच्छे से इसका color भी आएगा और ये खूब दिन तक ये चलेगा भी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर उबालाना भी start हो गया तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ टेस्ट के सबसे नमक तो यहाँ पर मैं इसके अंदर बिल्कुल भी खटाई एड नहीं करूँगी अगर आपको 8-10 दिन तक स्टोर करके रखना है या उससे ज़्यादा स्टोर करके रखना है तो इसके अंदर हमें कोई भी खटाई एड नहीं करनी है क्योंकि अगर आप कोई भी खटाई एड करोगे तो यह जल्दी से खराब हो जाएगी तो इसी इसाप से अगर आप स्टोर करके ज़्यादा दिन तक रखते हो तो बिल्कुल भी इसके अंदर खटाई नहीं डालना है सिर्फ नमक ही एड करना है और ओइल हमें थोड़ा सा ज़्यादा लेना है और अच्छे से इसको कंटीनियू चलाते रहना है तो यहाँ पर आप देख सकते हलका हलका ओईल अलग होना स्टार्ट हो गया है तो बस एकदम अच्छे से इसको हमें पका लेना है जब तक एकदम अच्छे से ओईल इसके उपर नहीं आ जाता है तो बस इसी साप से कंटीनियू चलाते रहेंगे और कवर करके हमें इसे पकाते रहना है तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अब हमारी जो लैसुन की चटनी है उसके अंदर से एकदम अच्छे से कलर भी आ गया इसके अंदर और ओईल भी अच्छा अलग हो गया है तो यहां पर यही है हमारी लैसुन की चट्णी बनकर तयार हो गई तो फटा फट से इसको सर्व कर लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते है एकदम ऑईल अच्छे से अलग हुआ है कलर तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रैसुन की चटनी की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक जरूर करना कमेंट करके बताना कि आपको मेरी बताई भी रेसिपी कैसी लगी है तो फिर मिलेंगे इसी इसाब से नई रेसिपी के साथ थैंक्यू इंजॉइ